बॉलोड की दुनिया चकाचान से भरी दुनिया है यहां पर चमकते सितारों की जिन्दगियां ऐसे चमचमाती है कि उसके पीछे का सच लोगों के सामने आ ही नहीं पाता तबी तो प्लास्टिक सर्जरी से लेकर महंगे महंगे मेकप तक इस सारी चीजे ना सिर्फ इनके चहरे की जुर्यां चुपाती है बलकि इनकी असली उम्र चुपाने में भी कोई कसर नहीं छोड़ती ऐसे में हमने सोचा क्यों ना इनकी पोल पट्टी खोल दी जाए और मेकप के पीछे छुपे इनके असली रूप को लोगों के सामने लाया जाए तो भाईया हैरान होने के लिए तयार हो जाएए एक बार जो हमने इनकी उम्र का असली राज खोलना शुरू किया ना होश न उड़े तो कह देना हमारी पहली आदाकारा को ही देखकर आपका मूँ खुला का खुला ही रह जाएगा क्योंकि जितने खुबसूरत है उतने फिट और एक्टिव भी है तभी तो इनकी उम्र 25 से एक दिन भी जादा या कम नहीं लगती पर भाई सहाब अपने अर्मानों पर काबू रखिये चिलपा शटी केवल दिखती छोटी है असल में इनका जन्म 8 जून 1975 को हुआ जिसके मुताबिक आज ये 45 साल की है यानि कि जिस उम्र में हमारे या मैलाएं बूर ही गोशित कर दी जाती है उसी उमर में आज की यंग ल पर भाई सहाब 47 साल के हैं अजय देवगन सीरियस रूल से लेकर कॉमेडी सीन तक हर एक चीज में अपना 100% देने वाले अजय देवगन भी 50 का आकड़ा पार कर चुके हैं और दो अप्रेल 1929 को जन में अजय देवगन आज 52 साल के हैं अक्षे कुमार वैसे 50 का आकड़ा तो हमारे अक्की बाबा यानि अक्षे कुमार भी पार कर चुके हैं तभी तो 9 सितंबर 1967 को जन में अक्षे कुमार आज 53 साल के हैं पर मजाल है कोई कह दे कि ये इतने उमर दराज हैं संजदत बॉलिवड में संजदत का अपना अलगी स्वैग है तभी तो 29 जलाए 1969 में जन में संजदत आज भले ही 61 साल के हो लेकिन इनके हिट फिल्मों की गिनती खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही सनी दियोल वैसे है हमारा ढाई खिलों का हाथ वाले सनी दियोल को भी कुछ कम कमाल के नहीं है जा 19 सक्टू पर 1956 को जिन में सनी दियोल आज 64 साल के हैं लेकिन इस उमर में इनका क्रेज कम नहीं हुआ जो आज भले ही बड़े परदे से दूर रहते हों लेकिन जब कभी भी एंट्री मारते हैं तब अपना भोकाल जमाकरी बैठते हैं बॉबी दियोल बड़े भाई की बात तो कर ली आए लगे हाथ छूटे भाई की बात कर लेते हैं जिनका करियर जिग-जाग पजल से कम नहीं था पर फिर भी 27 जनवरी 1909 को जन में बॉबी दियोल ने कैसे भी कर अपने एक्टिंग का लूहा मनवाने वाले जैकी श्रॉफ के बारे में जिनके उम्र इस सने 64 साल की है और इनका डेट और बर्थ एक फरवरी 1957 है आपको बता दे आज कर ठीक इनकी तरह ही इनके सुपुत्र टाइग श्रॉफ भी बॉलिविड में तहल का मचा रहे हैं अमिताब बच्चन बिग बी के नाम से मशूर अमिताब बच्चन को भला कौन नहीं जानता होगा ग्यार अक्टूबर 1942 को जन में अमिताब बच्चन आज 78 साल के हैं लेकिन मजाल है कोई इन्हें 50 से उपर का कह दे अलिया भर्ट अब इन से मिलिये यह है अलिया भर्ट जिनका चहराई जितने क्यूट है इनकी अक्टिंग उतनी धवाकेदार है अब भले इनके पिता के कारणा में दुनिया भर में बदनाम हो लेकिन लड़की इनकी बिल्कुल टॉप के अक्ट्रिस है जिसने छूटी से बॉलिवर्ड इंडस्ट्रि में तहल का मचाकर रख दिया और सुनाये आने वाले समय में कपूर खांदान की बहुरानी बनने वाली है जहां इनकी पूरी फ्यूचर प्लैनिंग मात्र 28 साल के उम्र में हो गई है जी हां आलिया का जन्म 15 मार्च 1993 को हुआ जिस हिसाब से ये इस समय 28 साल की है रणवीर कपूर अब आलिया दिदी की बात हो ही गई है तो रणवीर भाया का जिक्र कर लेते हैं क्योंकि हमारे दिल पहें कि आशेक दिल के मामले में चाहे कितना भी गच्चा खा जाए लेकि अप्टिंग तो एकदम माशाल्ला करते हैं और 28 सितंबर 1982 मे जन्में ये जनाब आज 30 साल के हैं लेकिन इन्हें देखकर लगता नहीं कि आलिया भट से इतने बड़े हैं केटरीना कैफ अब दोस्तों केटरीना कैफ के चहने वालों की तो कोई कमी नहीं है आदे से ज्यादा भीश तो इनके पीछे जान तक लुटाने को तयार है लेकिन 16 जलाए 1983 को जन्मी केटरीना कैफ 37 साल की हो चुकी है पर अभी तक इन्हें कोई ऐसा नहीं मिला जिसके आमिर खान हमारे मिस्टर पोफेक्शनेस्ट भले ही साल भर में एक पिक्चर करें लेकिन बॉलिवूड के सारे आकड़े तोड़ कर रख देते हैं पर जब बात इनके उमर के आती है तो 14 मार्च 1965 को जन्में आमिर आज 56 साल के हो गए है पर सच में इनके उमर 30 35 से बिलकुल ज़्यादा नहीं लगती दोस्तामर खान से याद आया आपको कौन से खान की एक्टिंग सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है आमर शारुख या फिर सल्मान खान अपना जवाब अपने हूस्टो दोस्ताम को कमेंट करके बता दे ना रितिक रोशन अब इनके चेहरे पर तो बॉलिवड छोड़िये हॉलिवड तक की हसीनाएं पागल है अब क्या करें हमारे रितिक रोशन हैं ही इतने हैंडसम और आप यकीन नहीं मानेंगे रितिक रोशन 47 साल के होने के बावजूद लड़कियों की बीच बहुत ज़्यादा डिमांड में है शाहिद कपूर च इसनालेटी में अच्छे खासे नौजवानों को पीछे छोड़ देते हैं प्रियंका चोपडा दोस्तो हमारी ये देसी गर्ल विदीशों में भी अपने एक्टिंग का लोहा मनवा चुकी है और वाख़ी में प्रियंका चोपडा ने वो कर दिखाया है जिसे करने के बारे म कोई सोच भी नहीं सकता था वो भी सिर्फ और सिर्फ 38 साल की उम्र में जी हां 18 जलाय 1982 में जन्मी भले ही 38 साल की हैं लेकिन ना ही अपने लुक से इतनी अधिक उम्र की लगती हैं और ये अपने काम में ये जो जोश दिखाती हैं वो किसी छोटे बच्चे से कम नहीं है करीना कपूर कपूर खांदान की लाडली विटिया और नवाव खांदान की बहु के साथ-साथ हमारी करीना कपूर अब दो बच्चों की मावी बन चुकी है अब भले ही इनका वजन थोड़ा बढ़ चुका हो लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इनकी उमर बड़ी ही अब आते हैं नवाब साहब पर जिनके उम्र सुनने के बाद आपको जटका ना लगे तो कहिएगा क्योंकि ये वाकई में काफी कम उम्र के लगते हैं और इनकी एक्टिंग भी लोगों को हैरान करने का कोई मौका नहीं छूड़ती पर आपको बता दे 16 अगस्त 1970 को जन्में स देफली खान इस समय 50 साल के हो चुके हैं और कुछ ही मेनों में 50 का आकड़ा पार करते हुए 50 के हो जाएंगे वैसे जब एक्टिंग की बात हो और दिपिका पादुकून का नाम ना आए तो भाई साहब होई नहीं सकता मतलब आज के टाइम पर अगर सबसे बेस्ट एक्टरेस कसी को कहा जाएगा तो हमें नहीं लगता कि दिपिका पादुकून की जगह कोई और ले सकता है और अगर खुबसूर्ती की बात करें तो आज ये 35 साल की होने के बावजूद भी नई नविली दुलहन लगती है लेकिन शायद ही कोई ये कह सकता है कि इतनी अधिक उम्र की हैं रणवीर सिंग बेगम साहिबा के बारे में तो बात हो गई लेकिन दिपिका के पती भी इन से कम नहीं है जा इनकी वाइफ बेस्ट एक्टरस है तो वहीं ये जनाब बेस्ट एक्टर है जो हर तरह के रूल में ऐसे फिट हो जाते हैं कि क्या ही बताएं पर अगर हम इनकी उम्र की बात करें तो ये भी अभी 35 साल के ही हुए हैं सल्मान खान शादी ना करके जैसे सल्मान ने अपने उम्र को ही रूक दिया है तबी तो इतनी अधिक उम्र होने के बावजूद लड़कियां आज भी इनके प्यार में पागल है 27 दिसंबर 1965 को जन्मे सल्मान खान इस वक्त 55 साल के हो चुके हैं लेकिन सच में ये इतने अधिक उम्र के नहीं लगते अब पता नहीं ये कौन सी अक्सिसाइस का कमाल है या हमारे सल्लूमिया नैचुरली इतने हंसम है अपनी उम्र को पच्छारने में लगे पड़े हैं अब बारी हमारे बॉलिवड के किंग खान यानि शारुख खान की जिनके अक्टिंग ने तो मतलब विदेशों में भी लोगों को दिवाना बना रखा है सनी लियोनी जब हम इतने सारे लोगों की बात कर रहे हैं तो भाई साब सनी लियोनी कैसे पीछे चूड़ सकती है ये भी तो हमारी बॉलिवड की अदाकारा है जिनके खुबसूरते के चर्चों के बारे में आप जानते ही हैं हमें आपको बताने की ज़रूरत भी नहीं है लेकिन हां 13 माई 1981 को जन्वी सनी लियोनी की उमर हम आपको सच बता सकते हैं क्योंकि इस समय 49 सैल की है और अपनी शादी शुदा जिंदगी में बड़े खुश है आए दोस्तों चलते चलते आपको उभरते वे सितारे टागई शुरॉफ के बारे में बता दें जिनके एक्टिंग तो अच्छी है ही मुझे नहीं लगता लेकिन एक्टिंग से अच्छा इनका डांस और स्टंट है जो इन्हें एक खास फिस्मिक एक्टर बना देता है और धीरे-धीरे बॉलिवड में अच्छी पहचान भी बना रहे है हाँ धीरे-धीरे सीख जाएगा लॉंड अक्टिंग तबी तो 2 मार्च 1990 में जन्में टाइगर श्रॉफ 31 साल की उमर में इतना कुछ कर रहे हैं कि आने वाले 4-5 सालों में तो धमाका कर देंगे तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही उम्मीद है आपको हमारी वीडियो काफी पसंद आई होगी अगर हाँ तो इसी तरह के इंटरस्टिंग वीडियो को लगातार देखते रहने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब में कोई कसर नहीं छोड़ने का